Welcome दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो प्रीमेच्योर इजेकुलेशन के बारे में है। यह इरेक्टाइल डिसफंक्शन से भी ज़्यादा फ्रस्ट्रेटिंग होता है। एक बार आप एक्साइट होने के बाद अगर डिस्चार्ज हो जाते हैं तो बहुत ज़्यादा शर्मिंदगी और ख़राब सिचुएशन का सामना करना पड़ता है। दोनों ही पार्टनर को इसमें बहुत ज़्यादा सफ़र करना पड़ता है। प्रीमेच्योर इजेकुलेशन को हम शीघ्र पतन भी कहते हैं। यूनानी टर्मिनोलॉजी में इसको सूरत इंजाल भी कहते हैं। दोस्तों, कोई भी मर्द इरेक्शन आने के बाद वेजाइनल एंट्री करने से पहले, यानी फीमेल के प्राइवेट पार्ट से एंट्री करने से पहले एक मिनट या डेढ़ मिनट पहले डिस्चार्ज हो जाता है तो उसको शीघ्र पतन कहते हैं। या वेजाइनल एंट्री करने के एक या डेढ़ मिनट में डिस्चार्ज होने को शीघ्र पतन कहते हैं। दोस्तों, अब हम इसके कारण या कॉजेज के बारे में बात करते हैं। इसका कोई भी कारण या कॉजेज अप्रूवल नहीं है। इसके कई सारे कारण हो सकते हैं, मैनी कॉजेज हो सकते हैं। हमने जो अपने क्लिनिक्स में ट्रायल देखे हैं और हम डॉक्टर्स लोग जब आपस में किसी मीटिंग्स वगैरह में मुलाकात करते हैं तो हमने ये देखा है और यही हमारे यहाँ बातें चलती हैं और यही नतीजा निकलता है कि एक तो ये मेंटली डिसऑर्डर है, दूसरा ये फिजिकली डिसऑर्डर हो सकता है। आप साइकोलॉजिकल तौर पर कमजोर हो सकते हैं, जैसे कि एंजाइटी, डिप्रेशन भी आपको हो सकता है। हस्बैंड वाइफ के रिलेशन अच्छे ना हो तो आप स्ट्रेस्ड रहते हो। हो सकता है मेटाबॉलिक डिसऑर्डर हो या हार्ट की प्रॉब्लम हो या डायबिटीज हो या थायराइड का बढ़ना या घटना हो। ह्यूमन बॉडी का मसल्स का स्ट्रक्चर कमजोर हो, यानी आपकी बॉडी की मांसपेशियां भी कमजोर होने से यह आपको हो सकता है। यानी कि इस तरह के लोगों जिनकी मसल्स कमजोर होती हैं उनको भी शीघ्र पतन, प्रीमेच्योर एजुकेशन हो सकता है। दोस्तों, मास्टरबेशन का भी शीघ्र पतन से रिलेशन है, यानी कि हस्त मैथुन जो हम करते हैं उसका भी इससे रिलेशन है। हस्त मैथुन करने वालों को भी शीघ्र पतन की परेशानी का अक्सर सामना करना पड़ता है। मास्टरबेशन यानी हस्त मैथुन पर हमने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई भी है जो कि आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। दोस्तों, बहुत सारे मरीज हमारे पास आते हैं और कहते हैं, डॉक्टर साहब हमने बहुत पैसे भी खर्च किए और टाइम भी खराब हुआ, मगर हम फुल्ली क्योर नहीं हुए हैं। दोस्तों, कोई भी डॉक्टर्स का ट्रीटमेंट गलत नहीं होता है।
मगर कुछ मिसकंसेप्शन हो जाता है और कहीं ना कहीं डायग्नोस में कमी रह जाती है। दोस्तों, प्रीमेच्योर एजुकुलेशन को दोनों तरह का ट्रीटमेंट करना ज़रूरी होता है, यानी कि शीघ्र पतन में हमें दो तरह का ट्रीटमेंट करना ज़रूरी होता है। इसमें सिर्फ दवाइयाँ ही काम नहीं करती हैं दोस्तों, दवाइयों के साथ साथ कुछ टेक्निक्स भी होती हैं, जैसे कीगल एक्सरसाइज का रेगुलर करना। दोस्तों, इसमें कुछ बुक्स वगैरह भी पढ़नी चाहिए जो कि स्पेशल सेक्स के तौर तरीकों और पोजीशन को समझाती है। और इसके साथ साथ आपको साइकोथेरेपी को भी हैंडल करना होता है ताकि पेशेंट साइकोलॉजिकल और फिजिकली तरीके से अपने पार्टनर के साथ अच्छे रिलेशन बनाकर शीघ्र पतन यानी प्रीमेच्योर एजुकेशन को दूर कर सके। दोस्तों, दोनों पार्टनर्स को ही यह समझना होगा कि सेक्स रिलेशन बनाना कोई जल्दबाजी का काम नहीं है, बल्कि जिस तरह से हम लोग खाना खाते हैं या अपने जरूरी काम करते हैं, ऐसे ही सेक्स रिलेशन अच्छे से बनाना भी खुशहाल जिंदगी के लिए जरूरी है। उम्मीद करते हैं हमारे द्वारा दी गई इंफॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी और इंफॉर्मेशन अगर आपको अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि सबसे पहले नई वीडियो आप तक पहुंच सके। Thanks for watching.